एग गाईज तो सैंसंग ने ओफिशियली सैंसंग गिलेक्सी एट थर्टीन दिवाइस के लिए अंडर थर्टीन विज वनिया 5.0 की एश्टेवल अपडेट रहा है वो रिलीस कर दिया और गाईज यह अपडेट रहा है वो इंडिया के अंदर रिलीस किया गया है तो आज की इस नी विडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ इस अपडेट के फीचे आस के बारे में exactly मैं आप लोगों को एक एक फीचेस जो है वो इस वीडियो के अंदर explain करके बताने वाला हूँ तो अगर आप लोगों के पास सैंसंग का स्मार्ट फॉन है और आप लोग यह फ पर देख पार होगे कि फाइनली Samsung ने काफी लंबे टाइम के इंतजार के बाद Samsung Galaxy A13 के लिए जो है वो 1A5.0 विद Android 13 की ओफीशियल अपडेट रिलीस कर दिये बात कर इसके अपडेट फाइल के बारे में तो 1418.63 MB की हमें अपडेट फाइल देखने के लिए मिल जाती है 1 November 2022 का security patch इंक्लीट किया गया साथी साथ ये अपडेट जो हमें इंडिया के लिए जो है वो रिलीस देखने के लिए मिल जाती है गाइस इस अपडेट के अंदर जो है वो Android 13 विद वन ये 5.0 इंक्लीट की गई है तो जाहिद सी बात है कि काफी सारी features वो हमें इंक्लीट देखने के लिए मिलने वाली क्यूंकि measure OS and measure UI की अपडेट रिलीस की गई है तो बहुत सारी features वो हमारी device के अंदर देखने के लिए म बेसिकली वन ये 5.0 के notification पैनल को something something जो है वो optimize किया गया जैसा कि आप लोगों इस फिन पर देख पार होगे कि वन ये 4 का notification पैनल कुछ इस परकार से आप लोगों को देखने के लिए मिल जाता है अगला feature आप लोगों को message application में देखने के लिए मिल जाती है गाइस यहां पर message application के कुछ layout को change किया गया है जीहां गाइस देख सकते हो आप लोग कि कुछ emojis को include किया गया कुछ interface को यहां पर change करने की कोशिस की गई है साथ साथ next feature हमें lock skin के अंदर देखने के लिए मिल जाती है जीहां गाइस हम लोग setting में जाते हैं यहां पर lock skin में जाते हैं तो lock skin में आप लोगों को काफी सारी features देखने के लिए मिल जाएगी reduce भी कर सकते हो तो यहां पर visit की setting आप लोग यहां पर इस अपने according जो है वो देख सकते हो dynamic lock skin का option आप लोगो कोई सब्डेट के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा काफी सारे visits आप लोगो कोई सब्डेट के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी icon shape यहां पर change कर सकते हो कि यहां पर notification आती तो उसकी icon shape क्या होनी चाहिए कैसी notification होनी चाहिए basically अपने according जो है वो minimize या फिस्ते कह सकते हो कि optimize कर सकते हो अगला feature हमें lock screen के अंदर ही देखने के लिए मिल जाती है जो कि lock screen shortcut का option आप लोगो को देखने के लिए मिल जाती है जब हमारा phone lock screen पे होता है तो basically हम लोग एक shortcut panel open कर सकते है जिसमें हम अपने according application को select कर सकते just like क्या आप लोगों को camera देखने के लिए मिल जाएगी do not disturb देखने के लिए मिल जाएगा calculator देखने के लिए मिल जाएगा अगला फीचर हमें notification के अंदर देखने के लिए मिल जाती है जियां गाइस notification के अंदर आप लोग अपने according कुस्टोमाइजेशन कर सकतो लाइक यहां पर यह कि कौन सी application का आप लोगों को notification चाहिए कौन सी application की notification नहीं चाहिए यह मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि यह को select कर सकते हो देन यहां पर कौन कौन सी app आप लोगों को disturb ना करें यानि की notification ना या कुछ भी हो सकता है न वो ना आए तो basically आप लोग यहां पर do not disturb में वो सभी application को select करके जो है वो रख सकते हो अगला feature जो हमें देखने के लिए मिल जाती होगा इस gallery के अंदर देखने के ल अनिमेशन चेंज आप लोगों को देखने को भी जाता था लेकिन इसमें भी optimization के साथ आप लोगों को यहां पर option जो है वो देखने की मिलने वाली तो gallery में काफी सारे changes जो है वो की गई है इस update के अंदर next feature है में security and privacy application में देखने के लिए मिल जाती basically security and privacy application में काफी अच्छी changes जो है वो की गई है आप लोगों को यहाँ पे interface जो है वो change देखने के लिए मिल जाएगी next feature है में setting के अंदर देखने के लिए मिल जाती then यहाँ पर setting में जाते हैं उसके बाद connected devices में जाते हैं हैं then guys यहाँ पर weet過去 interface को change करने की कोर्सिस की गई and something something features भी आप लोगों कहना ऐहाँ connected devices में देखने क्ली मिल जाएगी अगला feature आप लोगों को कुछ इस परकार का देखने क्ली मिल जाता है यहाँ नीचे में यहाँ पे लेफ साइड में आप लोगों को कुछ medical information करका option भी देखने के लिए मिल जाएगी है और यहाँ पर emergency के time में कुछ इस परकार से आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है अगला फीचर में medical information देखने के लिए मिल जाती है साथ ही साथ medicine भी आप लोग यहाँ पर डाल सकते हूं कि current में कौन सा medicine रन कर रहा है अगला फीचर हमें जो देखने के लिए मिल जाती है पैनिक मोड देखने के लिए मिल जाती है basically हम लोग क्या करते है कि three times press करते है power button को तो उसके बाद यहाँ पर जिस भी person का हम लोग number select करके रखेंगे ना ठीक उसको जो है वह मैसेज चला जाएगा या फिस से call चला जाएगा तो उसके आप लोगों के सामने वाले person को पता चल जाएगा कि हां यह बंदा problem में तो आपकी वह help कर सकता है तो पैनिक मोड आप लोगों को यह फीचर जो है वह इंक्लूड देखने के ल जाएगी मतलब कि आप लोग कर सकते हो यहां से वहां कर सकते हो स्मॉल बीगी साइच कर सकते हो तो यह सभी कस्टूमाइजिसन आप लोगों को विजिट क्लॉक और वेदर के अंदर जो है वह हमी स्किन पर देखने के लिए मिल जाती है अगला फीचर में सेटिंग के अंद देखने के लिए मिल जाएगा जो कि और यह पोईंट ओ के साथ यह अपडेट जो वह देखने के लिए मिलते आ रहा है तो इसमें भी आप लोगों को काफी चेंजेस एन इंप्रूब्मेंट के साथ कलर पैलेट का फीचर देखने के लिए अगला फीचर में एच पैनल पाफी यहां पर कफी और देखने के लिए यहां पर यहां पर लोगों के अंदर देखने के लिए चैनल प्लूपास तके संपेंघरmeमञ्स को चेंज किया गया watermark यहां पर watermark and date को remove करने का यहां पर option आप लोगों को देखने के लिए और यहां पर आप अपने according जो है वो कुछ भी watermark रख सकते हो next feature आप लोगों को यहां पर photos and videos editing में देखने के मिल जाती जैसा कि आप लोगों मिस्कीन पर देख पारे होगे इस्टिकर्स का option आप लोगों को ओविसी देखने के लिए मिल जाती है काफी सब्सक्राइब कर सकते हो वीडियो के अंदर आप लोगों को इंटरफेस को जो है वो चेंज किया गया है एफेक्ट को चेंज किया गया तो something changes जो है वो इस feature में भी देखने के लिए मिल जाती है next feature आप लोगों को यहां पर color application के अंदर देखने के लिए मिल जाती है basically color application के अंदर आप लोग अपने according message block कर सकते हो या फिर से call भी block कर सकते हो मानूं कि सामने वाले person का आप चाहते हो कि message ना आए तो simple से आप सिर्फ message को block कर सकते हो then अगर आप चाहते हो कि सामने वाले person का call ना आए message आए लेकिन call ना आए तो guys आप लोग यहां पे सिर्फ call को block कर सकते हो तो यह सभी feature आप लोगों को one UI 5.0 with android 13 में include देखने के लिए मिल जाती है और guys अगर आप लोगों के smartphone one देखने के लिए मिलेगी वैसे ही यहां पे छोटे मोटे और भी काफी सारी features वो इस update के अंदर include की गई है तो आज के इस नहीं वीडियो में यही कुछ information थी यार वीडियो पसंद आई हो तो obviously आप लोग एक लाइक जरूर कर दीजेगा काफी मैनत लगी है तो वीडियो को पठा पठ कर दीजे लाइक और चैनल पर पहली बार विसीट की यार तो subscribe करके बेल नोटिफिकेशन पर जरूर कर देना फ्रेंस के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर देना तो आज की इस नहीं वीडियो में बस इतना यार मिलते हैं कि लिए वीडियो में तब तक के लिए ज हैं हिन बंदे मात्रा में